आप सभी को महानमस्कार एक बार फिर से। आज भी आपके लिए एक अमेजिंग सा कंटेंट लाया है। चलिए आज भी बात करते हैं आज के कंटेंट के ऊपर। पैसा बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और मैं कहूँगा ज़रूर आज के टॉपिक को ध्यान से सुनिए। पैसा एग्जैक्टली है क्या, पैसा क्या है, पैसा क्यों है, पैसा लाता क्या है, पैसा आता कहाँ से है, बहुत सारे सवाल है, बहुत सारे सवाल। क्योंकि अगर लाइफ में बहुत पैसा कमाना है ना या बहुत अच्छा करना है ना, तो आपको ये ज़रूर पता होना चाहिए कि पैसा आता कैसे है और पैसा है क्या। सबसे पहले तो बात करते हैं कि पैसा है क्या। पैसा ना एक मीडियम ऑफ एक्सचेंज है, बस मीडियम ऑफ एक्सचेंज है बस, कोई भी बड़ी चीज नहीं है मेरे हिसाब से तो। पर पैसा हम ही बड़े बड़ा बना देते हैं। पैसे के लिए क्या क्या नहीं करते, इतना कि लोग मान भी लेते हैं कि पैसा बुरा है क्योंकि पैसे सारी फसाद की जड़ पैसा है, लोग ऐसे भी बोलने वाले हैं। पर मैं मानता हूं ऐसा नहीं है। अब आप देखिए, मैंने तो बहुत बार देखा है कि पानी को लेकर भी पानी को लेकर भी बहुत सारे झगड़े होते हैं। आप अगर ऑनलाइन देखेंगे तो देखा है आपने भी, पानी के लोग पानी को लेकर जो झगड़ा हो जाता है। तो क्या पानी बुरा हो गया? नहीं ना, पानी तो जीवन दे रहा है। वैसे ही पैसा भी जो है ना, पैसे के लेकर जो झगड़ा हो जाता है ना, मैं मानता हूं कि व्यर्थ है, जरूरत नहीं है। क्योंकि पैसा एक्चुअली तो है तो सिर्फ मीडियम ऑफ एक्सचेंज। पैसा कैसे आता है? मेरे पास कुछ तो है देने के लिए, आपको उसकी जरूरत है तो आप मुझे बदले में पैसा दे रहे हो। पुराने जमाने में बार्टर सिस्टम होता था। मेरे पास कोई चीज है जो मुझे दे, जो आपको जिसकी जरूरत है, और मेरे को मेरे पास एक चीज नहीं है जो आपके पास है और मुझे उसकी जरूरत है, तो हम दोनों समझौते में एक दूसरे की चीज दे देते थे एक दूसरे को, जिससे बार्टर सिस्टम कहते थे। पुराने जमाने में ये होता था। आज के जमाने में ये पूरा सिस्टम यूनिफाई हो गया है एक ही चीज, एक ही चीज में कि एक ही यूनिट है, पैसा। मेरे पास अगर कोई चीज है देने के लिए तो मैं उसके बदले में पैसा ले रहा हूं। आपके पास कोई चीज है देने के लिए तो आप उसके बदले में पैसा ले रहे हो। अब इसी पैसे का मूल्य है, या तो ये ज्यादा है या तो ये कम है। यही चीज मात्र है पैसा, उससे ज्यादा कुछ नहीं है। पर हाँ, पैसा इंपॉर्टेंट भी बहुत है, क्योंकि पूरी की पूरी दुनिया, अपनी दुनिया हो या किसी और की दुनिया हो, देखिए आप एक दिन भी व्यतीत नहीं कर सकते बिना पैसे के। मैं लिख के देता हूं आपको, आप एक दिन भी बिना पैसे के नहीं व्यतीत कर सकते। आप सोचेंगे कैसे, तो आप अगर दिन में घर में रह भी लेते हो, आपने पंखा लगा दिया, पैसा यूज कर रहे हो।
आपने कुछ खाना खाया, पैसे से ही खरीदा हुआ है, तो बिना एक दिन भी गवाए पैसे के बिना तो जाता नहीं है। पर पैसा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं है। मैं मानता हूं हर किसी को ऐसी इच्छा करनी चाहिए कि हे ईश्वर, मुझे उतना पैसा दे जितनी मेरी इच्छाएं हैं वो पूरी हो। मेरी जितनी भी इच्छा है, मेरी जो भी इच्छा है वो पूरी करने के लिए जितना पैसा चाहिए ना, भगवान आप मुझे वो दे दीजिए, बस उतना दे दीजिए। मैं मानता हूं हर किसी व्यक्ति को ये क्लियर होना चाहिए कि उसको उसकी इच्छा पूर्ति के लिए ही, अब वो कोई भी इच्छा हो, एक्स वाई जेड कोई भी इच्छा, मैं कहता हूं इसमें कोई भी इच्छा, चांद पे जाने की इच्छा भी हो, उसके लिए भी जितना पैसा चाहिए उतना ही पैसा आपके पास में आए, ऐसा आप ईश्वर से मांगिए। कभी भी नंबर में ईश्वर से मत मांगिए, क्योंकि वो जो ईश्वर है ना, ये ईश्वर निराकार है। और ये भाषा जो है ना, यूनिवर्सल लैंग्वेज जो ये ईश्वर समझता है, नंबर की भाषा नहीं समझता। नंबर तो हम लोगों ने बनाया अपने लिए। हर चीज दस साल पहले आलू इतने दाम में आता था, आज आलू दाम में नहीं आ रहा है, क्योंकि आलू का दाम नहीं है। दाम तो हमने आलू का इंक्रीज किया, आलू तो उसका महत्व तो वही है, आलू का महत्व है। वैसे ही आपका भी महत्व है, मेरा भी महत्व है। आलू का महत्व है कि वो उससे दम आलू बन सकता है। अब आलू आ, आलू प्याज का काम तो नहीं कर सकता। जैसे मैं अगर आपको एक एग्जाम्पल दूं जो मुझे बहुत पसंद है, एक पेन है। अब वो पेन लिखने के ही काम आता है, पर पेन मान लेता है कि नहीं आज से मैं लिखूंगा नहीं, मैं तो बस इरेज करूंगा। पेन बोल रहा है कि मैं आज से लिखूंगा नहीं, मैं बस इरेज करूंगा। तो आप देखिए, एक तो पेन के पास में प्रॉपर्टी नहीं ही नहीं है कि वो इरेज कर सके, और वो मान बैठा है कि मैं लिखूंगा ही नहीं। तो क्या पेन कोई काम का रह गया? नहीं, डस्टबिन में जाने के लायक रह गया पेन, क्योंकि जो वो कर सकता है वो वो कर नहीं रहा, और जो वो नहीं कर सकता उसकी रट लगाए बैठा है कि वो वही करेगा। दुनिया में लोगों के साथ में यही होता है, हम वो भूल जाते हैं कि हम क्या कर पाते हैं और हम उसी में लग जाते हैं जो हम नहीं कर पाते। तो इसके लिए मैं ज़रूर कहूँगा कि आपको ये ज़रूर क्लियर होना चाहिए कि आप दुनिया में क्या दे सकते हो, क्योंकि दुनिया में आप जो देते हो उसी का मूल है और उसी का पैसा आपको मिल रहा है। बहुत क्लियर होना चाहिए ये चीज़ हर किसी के पास। भेड़ी, भेड़ है, भेड़, बकरी भेड़ जो होती है, वुल देती है, तो वुल का महत्व है उससे। तो उसका भी अगर महत्व है तो आप भी तो कोई स्किल सेट रखते हो, उसका महत्व है। कोई बोल अच्छा सकता है, कोई बातें अच्छा करता है, कोई काम अच्छा करता है, कोई निर्देश अच्छा देता है। हर किसी का गुण है, हर किसी के गुणों के हिसाब से उसका बर्ताव है। इसी के रिगार्डिंग है Shrimad Bhagavad Gita. तो इसमें एक इंसाइट ऐसा है कि आप भी Shrimad Bhagavad Gita का अध्ययन जरूर करिए।
तो अब चलिए इसके आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले उस बात पे आते हैं, मैंने जो कहा कि हे ईश्वर मुझे उतना पैसा दे जितनी मेरी इच्छाएं पूरी करने के लिए लगे। ऐसा एक बढ़िया सा सेंटेंस लिख के आप अपने वेस्ट डायरेक्शन में रख दीजिए, जिससे आपके पास में उतना पैसा आए, उतना प्रचुर मात्रा में पैसा आए जितना आप खर्च करना चाहते हो आपकी सुविधाओं के लिए। अब आते हैं कि ये पैसा आएगा कैसे? क्या सिर्फ ये लिख देने से पैसा आएगा? तो उत्तर है नहीं। आपने बहुत सारे बुक्स पढ़े होंगे, द सीक्रेट या और भी बहुत सारे। हर किसी में कहा है कि आप यूनिवर्स में एक चीज डालिए और बताइए वो हो जाएगी। ऐसा नहीं है, सिर्फ हवा में बोल देने से चीजें होती नहीं है। हाँ, अब जो आपने बोला है उसको पूरा होने के लिए भी कुछ कर्म है। इसी को कृष्ण कहते हैं कि कर्म करना चाहिए। ये जो चीज है कि ये कर्म क्या है, मैं क्या करूं जिससे वो पैसा आएगा, तो आपको ये डिफाइन हो जाना चाहिए कि आप किसमें बेहतर है। क्या आप अच्छा बोल सकते हो, और आप जो काम कर रहे हो क्या उसमें बोलने का काम है? तो बिल्कुल जो काम आप कर रहे हो जिसमें आप खुश हो, जिसको करने के बाद में आपको ऐसे नहीं लगता अरे अरे मैं क्यों कर रहा हूं, ऐसे नहीं लगता, इंटरेस्ट आता है। जैसे मैं अगर कहूं मैं वास्तु एक्सपर्ट हूं तो मुझे इंटरेस्ट आता है लोगों को उनकी घर में देखने में कि उनको क्या प्रॉब्लम है, उसके लिए क्या सोल्यूशन लिया जा सकता है। मैं बड़ी रुचि रखता हूं। मैं कभी भी ऐसे नहीं करता कि यार नहीं यार मुझे कंटा, मुझे बहुत ही ज्यादा I am tired, ऐसा नहीं करता मैं। ऐसे ही आप भी ढूंढिए कि आपको ऐसा कौन सा काम है जिसको करने से आपको खुशी आती है। एक बीच में ना मैंने एक बहुत ही बढ़िया सी बात एक ऑनलाइन पढ़ी। एक व्यक्ति है, एक लड़की थी जो महीने का फिफ्टी थाउजेंड रुपीस कमाती थी सिर्फ और सिर्फ लोगों के घर में उनके वार्डरोब ठीक करके। आप सोचिए घर में सिर्फ वार्डरोब ठीक करके इतनी बड़ी अमाउंट कैसे कमाई जा सकती है। जब उस लड़की को पूछा तो उसने बताया मुझे इंटरेस्ट आता है, मुझे बड़ा पसंद है लोगों के वार्डरोब ठीक से लगाने को, उनके घर में जो चीज़ नहीं चाहिए उनको वो हटा देने को और उनका वार्डरोब एक बढ़िया सा लगाने को। नौ दस क्लाइंट है, रोज मैं उनके पास जाती हूँ, उनका वार्डरोब सही करती हूँ और उन्हीं से मुझे और क्लाइंटेड आता है। अब देखिए, अगर आपका काम एकदम बढ़िया होगा तो लोग ही आपको रिकमेंड करेंगे एक दूसरे को। वास्तु के फील्ड में मैंने यही देखा है, जब किसी को रिजल्ट आता है तब वो दूसरे को भी कहता है कि इस बंदे के कारण रिजल्ट आया, तुम इसकी सलाह जरूर लो। आप भी तो करते हो ना, आपने भी तो कितने बार किया, अपने दोस्तों को बताया, अपने रिश्तेदारों को बताया कि ये डॉक्टर सही है, ये वकील सही है। क्यों? क्योंकि जो वकील दे रहा है भले ही पैसा ले रहा होगा, क्योंकि वो कर रहा है ना, कर्म कर रहा है अपना। मैं मानता हूं पैसा आज की डेट में कर्म का मीटर है। कर्म का मीटर मतलब क्या? मैं मानता हूं कि ये जो पैसा है ना और कर्म का क्या संबंध है। आपने कुछ कर्म किया, अब उसका कर्म फल स्वरूप आपको एक अमाउंट मिली। ये अमाउंट कैसे मिली? तो आपने अपना खर्च किया, आपने अपनी एनर्जी खर्च की, आपने अपना कर्म किया और उस कर्म को आपको कुछ एक रिटर्न्स मिला है। ये कर्म का मीटर है। तो किसी दूसरे से भी काम करवाना है तो आप उसको पैसा देते हो, तो वो उसके लिए कर्म का मीटर हो गया। तो पैसा तो कर्म का मीटर है। पैसा ऐसा भी नहीं है कि बुरा है और ऐसा भी नहीं है कि अच्छा है। पैसा सिर्फ ये है कि आपने कुछ किया और उसके बदले में आपको कुछ मिला। तो आप देखिए कि आपकी जितनी भी इच्छाएं हैं, जो भी आपको करना है, जो भी आप चाहते हैं, तो उसके लिए जितना भी पैसा लगने वाला है ना, ये तो आपका खर, आपका निजी कर्म से रिलेटेड ही है कि आप कितना कर्म कर रहे हो और कितने अच्छे से कर रहे हो। तो वापस हम घूम फिर के वही आ गए। पैसा कैसे आएगा? अगर आपका कर्म अच्छा होगा। आपका कर्म अच्छा होगा, इसका मतलब क्या है? ऐसा नहीं कि पुण्य कर्म ही करना है, ना ना ना, पुण्य और पाप तो अलग ही है। मैं कह रहा हूं कि जो भी आपको पसंद आता है, आप डॉक्टर हो तो अच्छे आप ट्रीटमेंट दे सकते हो, तो अब आपका ट्रीटमेंट कैसा हो? क्या सिर्फ ट्रीटमेंट देना ही आपका काम है? नहीं, जो व्यक्ति आपके पास आए उससे मीठी बात करना, उससे दो सवाल पूछ देना कि आओ कैसे हो, घर में सब कैसे है। क्यों? क्योंकि डॉक्टर का काम फील से रिलेटेड है, वो बॉडी को टच करता है, फील लेता है, तो सामने वाले को उसका फील पसंद है। तो वैसे ही दो मीठे बोल भी उसके हृदय को टच करते हैं जो फील को ही देते हैं। आप समझ पा रहे हो केमिस्ट्री इस चीज की? जो आपका कर्म है उसके संबंध में मैं केमिस्ट्री को पकड़ रहा हूं। वकील हो तो इसके ऊपर ध्यान देना चाहिए कि कैसे आपको बेस्ट टू बेस्ट रिजल्ट मिले आपके क्लाइंट को, तो ताकि आप जितने केसेस जीतो तो आप आगे बढ़ जाते हो, आपका नाम बढ़ जाता है। वैसे ही अलग-अलग फील्ड में भी है। अगर आप जो काम कर रहे हो उसमें खुश नहीं हो तो मेरी ये सलाह जरूर है कि ये पहले ढूंढ लो कि आपको किसमें मजा आता है। अगर आप अपने मजे के अलावा के काम कर रहे हो तो देखना पैसा भी नहीं आता, क्योंकि वो काम ही व्यर्थ है, मजा ही नहीं है उसमें। करोड़ों रुपए कमा लोगे पर मजा ही नहीं है तो फायदा क्या है। फिर आते हैं बहुत सारे रोग, जिनके पास पैसा है वो भी खुश नहीं है, रोगी हो गए हैं जिनके पास पैसा है, और जिनके पास नहीं है इसी व्यथा में है कि पैसा कैसे आए। तो सबसे पहले तो अगर आप हैप्पी हो अपना काम करने में, अगर आप हैप्पी हो तो ज़रूर आपके पास बहुत सारा पैसा आएगा। तो वेस्ट की डायरेक्शन में एक इच्छा लिख दो। अब दूसरा मतलब बहुत बार आता है कि लोग पैसे नहीं देते, आपने कुछ कर्म किया उसके बदले में आपको पैसा नहीं मिला, तो इस चीज के लिए आप साउथ ईस्ट डायरेक्शन धन की है, मनी की है, जो यहां पे लिखा हुआ है, ये कौन सा वाला धन है? ये जो धन लिखा है ये कौन सा वाला धन है? ये धन वो है कि मान लीजिए आपने कोई कर्म किए और आपको उस कर्म के बदले में जो पैसा मिलना था ना वही नहीं मिला, ये वो वाला धन है। तो आप इस धन को प्राप्त करने के लिए साउथ ईस्ट डायरेक्शन को ठीक करिए, यहां से ब्लू कलर हटा दीजिए, यहां से ब्लैक कलर हटा दीजिए, और आप यहां पे एक दिया भी लगा सकते हो, रेड बल्ब भी लगा सकते हो जल्द से जल्द वो चीज होने के लिए। मैंने एक वीडियो बनाया था कि डीले, अगर आपके लाइफ में डीले है तो आप डीले से कैसे बाहर आ सकते हैं, उस वीडियो को जरूर देखिए, क्योंकि उसमें भी मैंने पैसे से रिलेटेड बात की है कि आपके लाइफ में अगर पैसा जो है ना वो नहीं आ रहा है, आप कर्म तो कर रहे हैं पर वो पैसा नहीं आ रहा है, तो उसके लिए क्या करें। दूसरा, इसके अलावा अगर आप इंटरेस्ट बहुत लेते हो अपने कर्म में, आप देखिए ना, अब जितने भी बड़े लोग हैं, बड़े लोग से मेरा मतलब है जितने भी फॉर्चून 500 कंपनीज वाले हैं, ओनर्स हैं, जो भी बड़े लोग हैं, जो भी एक बड़े शीर्षस्थ स्थान पे खड़े हैं, इनको जरा ध्यान से देखिए, क्या बात करते हैं कि पैसा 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 करते हैं, या हमेशा कर्म पे ध्यान देते हैं, अपने कर्म पे ध्यान देते हैं कि अपने को क्या करना है, मार्केट में क्या नया लॉन्च करें, हम क्या दे सकते हैं जिससे हमें पैसा मिले, हमारे पास देने को क्या है। इंटरव्यू में भी ये सवाल पूछा जाता है, तुम क्या दे दोगे, हम तुम्हें हायर करेंगे तो तुम हमें क्या दोगे, क्या है तुम्हारे पास देने के लिए। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ना, अपने आप से भी यही सवाल पूछिए कि क्या है आपके पास देने के लिए। एक इरेजर भी उसके, उसका जो मूल्य है, 5 रुपए का एक इरेजर भी इरेज करता है, इसका वो मूल्य है, तो क्या है उसके पास देने के लिए? इरेज करने की शक्ति। वैसे ही हर भगवान ने हर व्यक्ति को एक शक्ति दी है कि वो क्या कर सकता है। Shrimad Bhagavad Gita भी इसी संदर्भ में है। आपको पता है आपका जन्म क्यों हुआ, क्या है आपका एग्जिस्टेंस, क्यों आपका जन्म हुआ? एक सादा सा गणित है। जब परमात्मा में एक बड़े से एक, एक बड़ा सा परमात्मा है, परमात्मा में एक इच्छा जागृत हुई, डिजायर जागृत हुआ कि उसको लाइफ में कुछ करना है।
क्या करना है? मान लीजिए उसको एक बेस्ट आर्टिस्ट बनना है। जब भगवान में ये इच्छा जागृत हुई, परमात्मा में एक इच्छा जागृत हुई कि उसको एक बेस्ट आर्टिस्ट बनना है, तो उसमें से एक टुकड़ा बाहर निकला गया और वो टुकड़ा फिर उसको बोलते हैं आत्मा। फिर वो जुड़ जाता है प्रकृति के साथ में और फिर बाद में वो जन्म ले लेता है। तो देखिए आपके जन्म का तो एक कोर, कोर जो चीज है वो आपका डिजायर है। आपका जन्म ही एक डिजायर के साथ में हुआ है। तो इच्छाओं को मारना नहीं चाहिए। जो भी आप करते हो वो आपको बेस्ट करना चाहिए। आपकी इच्छा को ना मारे हुए आपको वो जरूर करना चाहिए जो आपको पसंद है। पूरी Shrimad Bhagavad Gita इसी के संबंध में है। जो कृष्ण कहते हैं ना, कर्म करो, ये इसी के संबंध में है, क्योंकि वो डिजायर लेके पैदा हुए हो। और जब वो डिजायर लेके पैदा होता है ना कोई व्यक्ति और फिर कर्म करता है, फिर दुनिया की कोई भी शक्ति उसको पैसे मिलने से नहीं रोक सकती, क्योंकि पैसा तो बाई प्रोडक्ट है, पैसा एग्जिस्टेंस नहीं है। दुनिया में तो रिसोर्सेज ऐसे ही पड़े हुए हैं। हर हमारा कर्म ही डिसाइड करता है उन रिसोर्सेज को कैसे यूटिलाइज करें। मोबाइल फोन पहले नहीं था, पर ऐसा भी नहीं था कि दुनिया में नहीं था। जिसने सोचा उसने बस प्रकट किया, जादू से प्रकट हुआ है। जादू किस चीज की? मस्तिष्क की, और ऐसे प्रकट हो गया। फिर एप्पल बना और करोड़ों की कंपनी बनी। क्या है आपके पास देने के लिए जिससे आपके पास पैसा आ सकता है? इसको ध्यानपूर्वक सोचिए। कैसे सोच सकते हैं? नॉर्थ ईस्ट की डायरेक्शन को क्लियर करिए। घर की नॉर्थ ईस्ट की डायरेक्शन क्लियर होगी तो आपको आइडिया आ जाएगा कि आपके पास में पैसा कहां से आएगा। आप अगर कनेक्टर हैं तो ईस्ट की डायरेक्शन को क्लियर करिए, क्योंकि ईस्ट ही आपको लोगों से जोड़ेगी। आप अगर मान लीजिए सेलर है, आपको ग्राहक आते हैं आपके पास में, बिजनेसमैन है आप, तो आप नॉर्थ की डायरेक्शन को क्लियर करिए ताकि आपके पास नए लोग आए, ताकि वो जो नए लोग आए फिर वो आपका कर्म देखे, आप बढ़िया काम कर रहे हो, फिर वो नए लोगों को रिकमेंड करे और फिर वो आपके साथ में भी, आपके पास में भी खरीदे और उनके द्वारा जो नए लोग आए वो भी आपसे खरीदे। तो इसके लिए नॉर्थ को भी ठीक कीजिए। हर दिशा अलग-अलग चीजें बोलती है, यूटिलाइज कैसे करना है अपने हाथ में है, अपने को डिसाइड करना है। पर अपने को पहले डिसाइड तो करना होगा कि अपना कर्म क्या है। ज्वेलरी वाले हैं, शॉपकीपर तो है, ज्वेलरी वाले तो है, पर डिजाइन बिकती है, अच्छा स्वभाव है, बातें बिकती है, तो साउथ वेस्ट।
जो मैं बोलता हूं वो बेस्ट है, लोगों को पसंद आता है। मेरी नहीं बात कर रहा हूं मैं, ज्वेलर की बात कर रहा हूं। अगर ज्वेलर ऐसा बोल रहा है कि जो मैं बोलता हूं वो बेस्ट है, लोगों को अच्छा लगता है जब आते हैं मेरे से अच्छे से बात करते हैं, हम लोग बात करते हैं और फिर डिसाइड करते हैं उसके लिए क्या बेस्ट है। तो पहले तो कोई तो क्रिएटिविटी से रिलेटेड है तो नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट, क्योंकि वो डिजाइन, और फिर उसकी बातें पसंद आती है तो ईस्ट। हर दिशा का अलग-अलग गुणधर्म है, हर जॉब भी इसी के संबंध में रिलेटेड है। मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया है जिसमें मैंने बात की थी कि अलग-अलग जॉब्स के संबंध में कौन सी दिशाएं हैं। आपका जो कर्म है उस हिसाब से अगर आप उस दिशा को ठीक करोगे तो आप देखेंगे कि पैसा तो बहुत आता है, क्योंकि MahaVastu की टैगलाइन है धन सुख सेहत तथास्तु, हर घर होगा MahaVastu. I hope आपको ये कंटेंट अच्छा लगा हुआ हो। अगर आप चाहते हैं कि आप मेरे से कनेक्ट हो जाए और मेरे से कोई सलाह ले आपकी प्रॉब्लम से संबंधित, तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए नंबर के ऊपर कॉल कर सकते हैं, मेरी टीम से बात कर सकते हैं। धन्यवाद।
हर घर होगा MahaVastu.